नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, भारत ने फिलहाल के लिए सुखोई 30 MKI fighter jet को सुपर सुखोई में अपग्रेड नहीं करेगा, क्योंकि रूस और यूक्रेन का युद्ध अभी चल रहा है और ऐसे में रूस की फाइटर जेट की कंपनियां खुद रूस के फाइटर जेट्स को स्पेयर पार्ट उपलब्ध कराने में ध्यान दे रही हैं। और फिलहाल के लिए भारत ने सुपर सुखोई अपग्रेडेशन को रोक दिया है। और इसके पीछे एक और कारण भी हो सकता है कि जहां एक तरफ पश्चिमी देश रूस पर प्रतिबंध लगा रहे हैं, यानी कि रूस से हथियार खरीदने पर रोक लगा रहे हैं, ऐसे में अगर भारत रूस से सुपर सुखोई के अपग्रेडेशन का सौदा करता है तो ये हमारे लिए अच्छा संकेत नहीं होगा। और हो सकता है रूस यूक्रेन युद्ध एक साल या फिर दो साल तक खिंच जाए और ऐसे में भारत रूस पर तो निर्भर नहीं रह सकता और भारत भी तेजस fighter jet में उन्नत हथियार और स्वदेशी राडार लगा रहा है। दरअसल दोस्तों, देश में निर्मित हल्के लड़ाकू विमान तेजस के नए संस्करण को स्वदेशी मिसाइल, राडार और अन्य हथियारों से लैस किया जाएगा और इस लड़ाकू विमान को स्वदेशी हथियारों से लैस कर भारत दुनिया को बड़ा और सख्त संदेश देना चाहता है तथा मेक इन इंडिया की ताकत का एहसास भी कराना चाहता है। तेजस का जो नया वाला वर्जन है L C A M K one A को भारत पूरी तरह से स्वदेशी हथियारों से लैस करने की तैयारी कर रहा है और अगले दो तीन महीनों के भीतर देश में बनी मिसाइल अस्त्र के परीक्षण तेजस से किए जा सकते हैं और अस्त्र नजदीक और दूर तक लक्ष्य को भेदने वाली मिसाइल है, जिसका निर्माण रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने किया है और इस मिसाइल को सुखोई पर भी फिट किया गया है तथा इसके परीक्षण चल रहे हैं। अब इसे तेजस के नए वाले वेरिएंट पर फिट किया जा रहा है तथा परीक्षण किए जाएंगे और यह मिसाइल हवा से हवा में 10 से 120 किलोमीटर दूर तक के लक्ष्य को भेदने में बेहद कारगर है। अभी हवा से हवा में मार करने वाली अस्त्र मिसाइल को तैयार किया जा चुका है, लेकिन नौसेना के लिए सतह से हवा में मार करने वाला इसका नया वेरिएंट तैयार हो रहा है और जिसका इस्तेमाल भविष्य में तेजस के नौसेना के लिए बनने वाले नए वेरिएंट में किया जाएगा। वहीं lca tejas में दूसरा महत्वपूर्ण स्वदेशी रक्षा उपकरण होगा ऐसा राडार और इसे भी डीआरडीओ की प्रयोगशालाओं ने विकसित किया है। और इस राडार की खूबी यह है कि इसे लड़ाकू विमान में इस्तेमाल किया जाए तो वह न सिर्फ हवा में मौजूद लक्ष्य की जानकारी देगा, बल्कि जमीन और समुद्र में मौजूद लक्ष्य की भी जानकारी प्रदान करेगा। और इसीलिए इस राडार का तेजस में लगना इसकी क्षमता में इजाफा करेगा और कई प्रकार के ऑपरेशन में इसका इस्तेमाल भी किया जा सकेगा। और इस राडार का नाम है uttam aesa radar और यह एक साथ 50 टारगेट को ट्रैक कर सकता है और ऐसा राडार दुनिया के कुछ ही गिने चुने देश बनाकर तैयार कर पाए हैं। और इसकी ताकत का अंदाजा आप कुछ ऐसे लगा सकते हैं कि चीन का जो जे ट्वेंटी फाइटर जेट है, जो स्टेल्थ है, यह उसे भी डिटेक्ट कर सकता है।
और ऐसे राडार को तेजस फाइटर जेट में लगाना तेजस की क्षमता को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। और तेजस में ऑन बोर्ड ऑक्सीजन पैदा करने वाला सिस्टम भी लगाया जा रहा है और इसका भी निर्माण डीआरडीओ की लेबोरेटरी ने किया है। और यही नहीं, भारत और भी देसी हथियारों को, यानी कि स्वदेशी हथियारों को इस तेजस फाइटर जेट में लगाने की कोशिश कर रहा है। जहां पहले इस तेजस फाइटर में 60 फीसदी स्वदेशी और 40 फीसदी विदेशी कंपोनेंट्स थे और तेजस के शुरुआती निर्माण में अब नए संस्करणों में इसे लगातार कम किया जा रहा है। जहां भारतीय वायुसेना ने इन तेजस विमानों को 40 की संख्या में खरीदने का सौदा किया था, जिनमें से 30 तेजस बनकर भारतीय वायुसेना को सौंप दिए गए हैं और जो अभी 10 बाकी हैं वो अगले दो सालों में भारतीय वायुसेना को मिल जाएंगे। और स्वदेशी हथियारों से लैस तेजस के नए वेरिएंट के तिरासी विमान भारतीय वायुसेना के लिए खरीदे जाएंगे, जो वायुसेना के पुराने पड़ चुके मिग विमानों को रिप्लेस करेंगे। और अगले पाँच छह साल में इन विमानों की आपूर्ति होगी, जिससे मिग की सभी चार स्क्वाड्रन को हटा दिया जाएगा। अब आप लोगों का क्या कहना है तेजस के स्वदेशी हथियारों और कंपोनेंट के अपग्रेड करने पर? कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।